सोलन जिला में sales tax and excise department ने टैक्स रिटर्न न करने वाले जीएसटी रजिस्टर्ड कारोबारियों पर अब शिकंजा कसेगी। इसके लिए विभागीय टीम में गहनता से कार्य कर रही हैं। Sales tax and excise department Solan ने करीब 1700 कारोबारियों को शॉर्टलिस्ट किया था, जो नियमित तौर पर जीएसटी की रिटर्न फाइल नहीं कर रहे हैं। विभाग ने इन कारोबारियों से जीएसटी थ्री बी आर के तहत 20 करोड़ 22 लाख रुपए की रिकवरी की है। वहीं विभाग अब जीएसटी रिटर्न को लेकर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाएगी। विभाग टैक्स जमा न करने पर विभाग जीएसटी डी और जीएसटी वन के तहत रजिस्टर्ड कारोबारियों का पंजीकरण रद्द करने की कार्रवाई भी अमल में लाएगी। इस कड़ी में होटल, रेस्तरां और टूरिज्म से जुड़े कारोबारियों पर नज़र रखी जा रही है। विभागीय टीम ने हाल ही में कसौली और इसके आसपास चल रहे चौंतीस होटलों को शॉर्टलिस्ट किया है, जिन्होंने जीएसटी रिटर्न नहीं भरी। इसमें से आठ होटल कारोबारियों से सत्तर लाख रुपए की रिकवरी तय की है, जबकि बाकी होटलों के लेखे जोखे की जांच की जा रही है। विभाग के मुताबिक होटल मालिक पर्यटकों से किराए के रूप में महंगे दाम वसूल कर रहे हैं, जबकि जीएसटी रिटर्न करते समय इसे छुपाया जा रहा है। इससे सरकार को टैक्स के रूप में लाखों रुपए का नुकसान हो रहा है। हालांकि विभाग जरूरत पड़ने पर कारोबारियों की शिकायतों को निपटाने व स्पष्टीकरण में मदद भी करेगा।
हम सोलन ज़िला में भी अब जो है वो जीएसटी के प्रति जो है हम ज़ीरो टॉलरेंस, जीएसटी इवेजन के प्रति ज़ीरो टॉलरेंस की जो नीति के साथ हम वो अब क्रियान्वयन कर रहे हैं। जो थ्री बी नहीं फाइल करने वाले तकरीबन सतारह सौ लोग सोलन ज़िला के अंदर थे, जिनके विरुद्ध हमने कार्रवाई करते हुए अभी तक तकरीबन 20 करोड़ 22 लाख के आसपास की रिकवरी जो है टैक्स की कर चुके हैं। शेष चूककर्ताओं पे जो है वो अब कार्रवाई जारी है और हम जल्द ही बाकी लोगों से भी जो रिटर्न नहीं फाइल कर रहे हैं या तो उनके नंबर, उनके रजिस्ट्रेशन नंबर जो हैं वो जारी किए गए हैं, वो हम रद्द करने के लिए हमें मजबूर होना पड़ेगा। विशेषकर जो लोग टैक्स का उपवंचन कर रहे हैं, चोरी कर रहे हैं, उनके प्रति विभाग जो है वो बहुत कड़े कदम उठाने के लिए जो है वो तत्पर है। और हमने अभी पिछले जो कार्रवाई की थी वो कुछ हमने होटल्स और कॉटेजेस हमारे कसौली और धर्मपुर एरिया में आइडेंटिफाई किए थे, जो लोग काफ़ी महंगी दरों पर वो रात्रि ठहराव के लिए जो कमरे जो है वो रेंट आउट कर रहे हैं, लेकिन उनका जो है वो कर विभाग के पास नहीं जमा हो रहा है। तो इसी कार्रवाई में हमने तकरीबन अभी चौंतीस होटलों पे हमने कार्रवाई सुनिश्चित की है, जिसमें तकरीबन आठ होटल हैं जिनकी कार्रवाई पूरी होकर हमने जो है वो तकरीबन सत्तर लाख के आसपास हमारा जो कर उनसे जो है बनता है दे और वो हम रिकवर करने जा रहे हैं।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।